हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल ExamView पे। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता ही होगा कि HPSSC हमीरपुर ने पोस्ट कोड 817 hpjoa it की जो साढ़े पाँच सौ के करीब पोस्टें हैं उन्हें बढ़ा दिया गया है। तो टोटल मिलाकर जो अब साढ़े सत्रह सौ के करीब पोस्टें जो है वो hpjoa it की है, जिसमें आपको पता है कि जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो भी ज़्यादा नहीं है, सिर्फ टेन प्लस टू पास होने चाहिए आप। अगर आप टेन प्लस टू पास नहीं हो, सिर्फ टेंथ पास हो, बट इसके अलावा टेंथ के साथ आपके पास अगर कोई कंप्यूटर का डिप्लोमा वगैरह आपने किया हुआ है तो भी आप एलिजिबल माने जाओगे। तो दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा लोगों को डाउट था कि इसका जो फॉर्म है वो किस तरह से अप्लाई करना है। तो आज की वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, हम आपको बताएंगे कि आप कोई भी फॉर्म जो अभी HPSSC की साइट पे भरे जा रहे हैं या जिसकी लास्ट डेट जो है वो 25 अक्टूबर है। तो I hope आपने फॉर्म भर लिया होगा। अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो जल्द से जल्द फॉर्म भर लीजिए, क्योंकि लास्ट के दिनों में सर्वर जो है वो डाउन रहता है। तो आइए शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो। तो सबसे पहले दोस्तों आपको गूगल पे जाना है और सर्च करना है HPSSC। HPSSC जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करोगे तो यहाँ पे HPSSC की ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो ओपन हो जाएगी फर्स्ट नंबर पे। आपको अगर आपकी यहाँ पर आईडी बनी हुई है तो आपको साइन इन पे जाना है, और अगर नहीं बनी हुई है तो आपको साइन अप पर जाना है, जहाँ से आपको आईडी बनानी होगी। अगर आपकी आईडी नहीं बनी हुई है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जो है वो किसी साइबर कैफ़े में जाकर अपना आईडी वगैरह बना लीजिए, फिर वहाँ से अप्लाई कर दीजिए, ईज़िली रहेगा। अगर फिर भी आप साइबर कैफ़े वगैरह नहीं जा सकते तो आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल या नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम भरना होगा, जो कि मैंने भर दिया है, साथ में पासवर्ड, और यहाँ पे एक कैप्चा कोड आएगा, आपको इसे भी फिल करना है। गाइस यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई है, एक मिनट, सॉरी गाइस, थोड़ा सा नेटवर्क जो है वो स्लो है, इस वजह से टाइम लगा रहा है। वैसे भी जो गवर्नमेंट की साइट्स होती हैं वहाँ पे टाइम तो लगता ही है। दोस्तों जैसे ही आप अपना लॉगिन आईडी, पासवर्ड और कैप्चा कोड फिल करोगे, वैसे ही आपको ये जो है आपकी होम स्क्रीन पे करंट वैकेंसीज के नाम से एक टाइटल दिख जाएगा। तो आपको अब इसमें से अप्लाई करना है junior office assistant IT on contract basis, जिसमें कि आपको पता है पोस्ट कोड 817 है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो पोस्ट कोड है वो कुछ कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है और कुछ पोस्टें जो है वो रेगुलर बेस पर है। यहाँ पर टोटल वैकेंसीज 1160 बता रहा है, ये अपडेट नहीं किया है, बट जो न्यू वैकेंसीज आई हुई हैं यानी कि टोटल 1700 कुछ, तो वो उसके लिए भी आप यहाँ से अप्लाई कर पाओगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि लास्ट डेट जो है 25 अक्टूबर है, तो आपको इसके लिए अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। दोस्तों थोड़ा सा नेट जो है वो स्लो है, इस वजह से आपका इसमें टाइम लग सकता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप रात के टाइम 12 बजे के बाद जो है फॉर्म भरिए, अगर आपकी साइट जो है वो दिन में काम नहीं कर रही है। तो दोस्तों ये जो है वो मेरा खुल गया है, तो ये ओपन हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जो आपके नेम ऑफ पोस्ट है वो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट, ये ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो है, एक मिनट दोस्तों, ये थोड़ा सा जो है यहाँ पर जो है आपको डिस्ट्रिक्ट फॉर एग्जामिनेशन सेंटर, आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है जिसमें कि आप एग्ज़ाम देना चाहते हो। तो मैंने यहाँ पे कांगड़ा सेलेक्ट कर लिया है और फिर नीचे आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर देना है जो कि मैंने दे दिया है। फिर इसके अलावा आपको नेम और टेंथ टेंथ के सर्टिफिकेट में जो आपका नेम है, फादर नेम, मदर नेम, वही आपको यहाँ पर फिल करना है। ये सभी चीज़ें तो आपको पता ही होगी। साथ में डेट ऑफ बर्थ और आपको अपनी एज में छूट चाहिए तो यस कीजिए, अगर नहीं चाहिए तो फिर नो कीजिए। फिर अगला ऑप्शन है कि whether employed in government of Himachal Pradesh, क्या आप हिमाचल प्रदेश में आ, किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में एम्प्लॉय हैं, तो अगर नहीं है तो नो कीजिए, अगर है तो यस। जेंडर सेलेक्ट करना है। साथ में आपको ये जो नीचे bonafide resident of Himachal Pradesh, क्या आप हिमाचल के परमानेंट निवासी है, तो यहाँ पर आपको यस करना है। कैटेगरी यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए, तो यहाँ पर एसटी कर दी है। सब कैटेगरी अगर आपकी I D P B P L में हो तो उसे सिलेक्ट कीजिए, अगर नहीं हो तो नो रहने दीजिए। स्टेट टू विच बिलोंग्स, ये हिमाचल प्रदेश होगा। यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटो जो है वो अपलोड करनी है। दो आपको फ़ोटो है वो यहाँ पर इन्होंने दिया होगा, जो भी इनका जो जिस तरह से मांगा हुआ है कि शायद 20 के बी तक मांगे हुए, तो 20 के बी आप रिड्यूस कर लीजिए। अगर आपको नहीं आता है तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, हम उस पर भी आपके लिए एक वीडियो लेकर आ जाएंगे। और साथ ही में आपको यहाँ पर अपने सिग्नेचर भी अपलोड करने होंगे और फिर आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालनी होगी, जो आपका एड्रेस है तो यहाँ पर आप अपना एड्रेस, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, तहसील, पिन कोड और जो कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है वो मेरा सेम ही है, तो यहाँ पे सेम एज अब वाला ऑप्शन जो है उस पर क्लिक कर देना है, तो ये जो है ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। साथ में आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर भी डालना है, फिर आपको यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी भी डालनी है। ये सब कुछ होने के बाद आपको यहाँ पर अपना जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की डिटेल जो है वो फिल करनी है। तो यहाँ पर मैट्रिक या इक्विवेलेंट यानी कि जो मैट्रिक की हुई है या इसके समक्ष समान, तो यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट डिग्री ने मैट्रिक सब्जेक्ट कौन से है, तो यहाँ पे ऑल जो है वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। ईयर ऑफ पासिंग बोर्ड जिस यूनिवर्सिटी से आपने टेंथ की है, नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन यानी कि जिस स्कूल से आपने टेंथ की है, सब्जेक्ट कौन कौन से थे, तो वो अभी सभी आपको यहाँ पर फिल कर देने हैं। और मार्क्स विदाउट डेसिमल यानी कि आपके कितने परसेंट मार्क्स जो है वो इसमें आए हुए हैं, यानी अगर आपके मान लो 57.89 है तो आपको जस्ट सिर्फ 57% जो है वही फिल करना है। साथ में आपको टेन प्लस टू या इसके समक्ष कोई आपने किया हुआ है कुछ तो उसके बारे में बताना है। यहाँ पे स्पेसिफिक स्ट्रीम या फील्ड जैसे arts, commerce, medical, non medical, तो यहाँ पे कॉमर्स से की हुई है तो यहाँ पे कॉमर्स जो है वो डाल दिया है। ईयर ऑफ पासिंग साथ में बोर्ड यूनिवर्सिटी जो ऊपर था उसी तरह से आपको यहाँ पे डालना है।
साथ ही में एक ऑप्शन और है training experience as per essential qualification if applicable. अगर आपके पास कोई अलग से क्वालिफिकेशन है जो इस पोस्ट से रिलेटेड है, यानी कि आपने डिप्लोमा वगैरह किया हुआ है, तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो, शायद उसका भी आपको कोई बेनिफिट मिल जाए। या अदर क्वालिफिकेशन कोई है तो वो सभी कुछ जो है आप यहाँ पे डाल सकते हैं। साथ में सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट ये भी आपको अपलोड कर देने हैं। और ये सब कुछ कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन पर आपको जो है वो यस कर देना है कि हाँ, ये मेरे द्वारा दी गई जानकारी जो है वो सब जो है वो सही है। और साथ ही में फिर यहाँ पर आपको आएगा submit and proceed to payment. यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे उसके बाद आपको अपने कार्ड की डिटेल वगैरह जैसे भी डाल के पेमेंट कर देनी है अपनी कैटेगरी के हिसाब से, तो आपका फॉर्म जो है वो फिल हो जाएगा। और फिर आपको ये चेक किस तरह से करना है, तो ये यहाँ पे मैं एप्लीकेशन स्टेटस वाला जो कॉलम है उस पे जाना है। एक मिनट दोस्तों, थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है ये, क्योंकि अभी जो है लास्ट डेट चली हुई है तो साइट पे काफ़ी ज़्यादा लोड जो है रहता है, तो इस वजह से जो है वो थोड़ा सा टाइम लग रहा है। तो यहाँ पर जैसे ही मैं बता देता हूँ, आप यहाँ पे जाओगे चेक योर एप्लीकेशन स्टेटस या एप्लीकेशन स्टेटस में से किसी भी कॉलम में, तो आपको वहाँ पर आपकी एप्लीकेशन आईडी डालनी है जो कि आपकी ईमेल और मोबाइल नंबर पे आ जाएगी। और साथ ही में आपको पता चल जाएगा कि आपका फॉर्म जो है वो फिल हो गया है। तो आई होप गाइज़ आपको ये सभी जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए या हमें डायरेक्टली ईमेल कर दीजिए। और इसके अलावा अगर आपको इस एग्ज़ाम से रिलेटेड स्टडी मटेरियल या किस तरह से आप इसे क्रैक कर सकते हो उन सभी पे वीडियोस चाहिए तो वो भी हम आपके लिए जल्द ही लेके आएंगे। तो यहाँ पर देख लीजिए एप्लीकेशन स्टेटस, यहाँ पे पहले जो है वो कंडक्टर का दिए भरा हुआ था, तो यहाँ पे फ़ीस रिसीव्ड, कितनी फ़ीस दी, roll number, application form, admit card, ये तो अभी हो गया है, तो ये सब नहीं है हमारे काम का। अभी जो हमारा जूनियर ऑफिस असिस्टेंट है तो इसमें जो फ़ीस है वो रिसीव हो गई है और एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह जो है वो मैं आपको बता देता हूँ किस तरह से है ये। तो इसके अलावा अगर आप किसी और पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो नीचे जो ऑप्शन है करंट वैकेंसीज में उसमें जाना है, जिस तरह से आप यहाँ पे गए थे। तो साथ ही में फिर आप जो है वो देख पाओगे कि कौन-कौन सी वैकेंसीज के लिए आप एलिजिबल हो और किस किस के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए ये फॉर्म जो है वो इस तरह से भर चुका है, यानी कि ये कंप्लीट है। यहाँ पे आप अगर आपको डाउट है कि आपने कुछ गलत कर दिया तो आप एडिट भी कर सकते हैं वहीं से जाकर 25 तारीख से पहले पहले। तो इस तरह से जो है ये फॉर्म जो है कंप्लीट हो चुका है और आप इसे पीडीएफ में सेव कर सकते हैं। अगर आपके पास प्रिंटर की सुविधा अवेलेबल है तो आप इसे प्रिंट भी करवा सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।